बीजेपी से गिरीश गौतम ने विधानसबाध स्पीकर के लिए पर्शा दाखिल कर दिया है PCC चीफ कमलनाथ ने ट्वीट कर बीजेपी पर सबाल खड़े की है अपने ट्वीट में कमलनाथ ने कहा भाजपा का शुरू से ही संसदी परंपराओं में कभी विश्वास नहीं रहा है वर्शों से विधानसबाध धक्ष पद सत्ता पक्ष और उपाध्धक्ष का पद वपक्ष को देने की चली आ रही परंपराओं को भाजपाने तोड़ा है लेकिन हमारा शुरू से ही संसदी परंपराओं में विश्वास रहा है हम दो निर्न लिया है कि हम विधानसबाध धक्ष पद की संवधानिक गरिमा को देखते हुए विधानसबाध धक्ष पद के लिए निर्वाचन में पूर्ण सहुप करते हुए निर्विरोध धंग से विदान सभा अध्यक्ष पद का निर्वाचन करवाने में अपनी और से पूर्ण सहुख प्रतान करेंगे प्रतान करेंगे